कार्तिक और त्रिशा जिला परिशत के स्थानी सरकारी स्कूल में रोजाना जाते हैं बच्चों के लिहाज से ये एक साधारन बात लग सकती है लेकिन जो बात इसे आसाधारन बनाती है वो ये है कि इस स्कूल में केवल दो ही बच्चे हैं इन्हीं दो बच्चों को पढ़ाने की जिम्मेदारी विनोज सुरवाडे पर है पिसले साल यहाँ पे एक बच्चा था जो तीसरी कक्षा में पढ़ता था उसका नाब कार्तिक शेगोकर है और इस साल कक्षा पहले में एक लड़की नहीं दाखलागी लिया है यह स्कूल महराश के गणेशपूर में है तकरीबन 175 लोगों की आबादी वाला येला का वाशिम जिले का सबसे चोटा गाउं है स्कूल में भलेई महस दो बच्चे हैं फिर भी बच्चों को मिड़े मिल समेट सभी सुविधाई मिलती है बड़ी बड़ी स्कूलों में प्राइट स्कूलों में जो जो भी सुविधा है वो सभी सुविधा है हमारे जिल्ला परशिद स्कूल में चोटी भी रहे तो भी सब सुविधाई आप ही मिलती है शासन की निर्देश के अनुसार वहाँ पे दो बच्चों के लिए हमारी जिल्ला परशद ग्रामिन भाग में स्कूल चलू है वो गाउ में पटसंग्या कम है क्योंकि गाउ की आबादी कम है इसलिए वो स्कूल शासन निर्देश नुसार हम बन नहीं कर सकते हैं विनोट सुरवाडे गाउं के मूल निवासी नहीं है वह दूसरे इलाके से रोज इस गाउं में पढ़ाने आते हैं किसी भी वजह से जब वे गणेश पूर नहीं आ पाते तब शिक्षा विभाग के अधिकारी उनकी जगाए किसी और शिक्षा को जरूर भेशते हैं नहीं नहीं दो तीन